तो hello viewers, how are you all. आज हम एक बहुत ही नई सीरीज़ चालू करने जा रहे हैं अपने चैनल पर, जिसका अभी तक हमने एक भी वीडियो नहीं डाला है। तो हमारे बच्चों की तरफ से डिमांड आ रही थी कि आप कुछ नया अच्छा सा स्टार्ट करें, तो हमने सबसे ज़्यादा इनोवेटिव, सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग टॉपिक पकड़ा है, जो कि है AI. AI क्या होता है? Artificial intelligence. जैसा कि बच्चों आप सब जानते होंगे, intelligence क्या होता है? Intelligence मतलब होता है कि कोई भी चीज़ पे खुद एक्ट करना सोच समझ के, ठीक है। तो artificial intelligence मतलब जैसे हमारे पास intelligence है, आपकी intelligence है, वो कहाँ से आती है? आपके एक्सपीरियंसेस से। पर आपको किसी ने बनाया नहीं है, आपको गॉड ने बनाया है, ठीक है। तो इसलिए हम उसे नेचुरल बोलते हैं। बट यहाँ पे जब बात आती है कि अब हम जो हैं इंसान, जब किसी मशीन को बनाते हैं, जैसे रोबोट्स बनाते हैं, नॉर्मल रोबोट्स जो चलते हैं और दौड़ते हैं, वो तो नॉर्मल हो गए। बट अब अगर उसमें हम चाहते हैं कि ऐसे हमारी तरह वो एक्ट करे या हमारी तरह सोच सके, तो फील्ड आती है AI. उस फील्ड को नाम किया गया कि हम आर्टिफिशियली intelligence डालेंगे उसमें, ठीक है। AI के बहुत सारे डोमेन हैं हर सेक्टर में, मेडिकल सेक्टर में, रोबोटिक सेक्टर में, डिफेंस सेक्टर में, मतलब जितने भी सेक्टर्स हैं सब में AI का यूज़ हुआ है। तो कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जो कि नहीं यूज़ हुआ है। और आने वाले समय में इसका जो बूस्टअप होगा इस टेक्नोलॉजी का, वो हंड्रेड परसेंट से भी ज़्यादा है। मतलब जितने भी सेक्टर्स बचे हैं, जो भी है उसमें, जैसा कि आप स्क्रीन पे एक बहुत ही अच्छा सा पिक्चर देख पा रहे हैं जो AI को डिपेक्ट कर रहा है ह्यूमन ब्रेन के साथ और उसके मैकेनिज्म डिपेक्ट कर रहा है। साइड में मैकेनिकल फील्ड दिया है, विंड मिल दिया है, मनी ट्रांसफ़र दिया है, शॉपिंग कार्ट दिया है। मतलब हर चीज़ को आप AI से कर सकते हो। आजकल जो आप पेटीएम मॉल और इन सब पे देखते हो, वो क्या करते हैं, AI बेस्ड सॉफ्टवेयर हैं। आप जो भी चीज़ सर्च करते हो उसी के हिसाब से आपको अगला सजेशन दिया जाता है। चलिए आगे चलते हैं। Artificial content, what is AI, application of AI, history, AI concept, challenges of AI. तो ये क्या है, हमारा कंटेंट है जिसके बारे में हम आपसे बात करेंगे इस पूरे वीडियो के दौरान। तो अब शुरू करते हैं व्हाट इज़ AI से। AI आखिर होता क्या है। जॉन मैकार्थी, इस नाम को याद कर लीजिएगा। जॉन मैकार्थी एक बहुत ही अमेजिंग साइंटिस्ट थे जिन्होंने AI का कॉन्सेप्ट दिया था और AI artificial intelligence word दिया था। इन्होंने बोला क्या था, the science and engineering of making intelligent machines, specially intelligent computer program. मतलब इन्होंने कहा था machines तो हैं, हमारे पास machines हैं, मशीन वर्क कर रही हैं जो हम उन्हें बता रहे हैं, पर क्यों ना machines ऐसी बनाएं जो खुद वर्क करें, अपनी intelligence से वर्क करें। तो ये इनका कॉन्सेप्ट था। सॉरी, ये स्लाइड पीछे हो गई। ये देखिए, अब यहाँ पे क्या है, एग्जाम्पल्स है, आर्टिफिशियल ज्वेलरी, आर्टिफिशियल गन। ये जस्ट एग्जाम्पल दिया गया है कि आर्टिफिशियल से आप क्या समझते हैं, जो कि रियल ना हो। अब गोल्ड की ज्वेलरी रियल ज्वेलरी होती है, ज्वेलरी आर्टिफिशियल वाली भी होती है, पर उन्हें आर्टिफिशियल बोलते हैं कि वो गोल्ड से नहीं बनी है। तो सेम केस है आपके AI के साथ। Intelligence है बट रियल नहीं है, हमारी इंड्यूस्ड intelligence है, हम जो उसमें intelligence डालेंगे वो है, तो वो रियल intelligence नहीं कही जा सकती, वो हमसे कहीं ना कहीं प्रेरित रहेगी, हमारे intelligence पे बेस्ड रहेगी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
How A I is impacting our life. अब देखिए डोमेन्स जहाँ जहाँ AI चल रहा है, ये जैसा क्या एक बेसिक स्टार्टर वीडियो है, तो इसमें आप कॉन्सेप्ट समझिए, कमेंट सेक्शन में मुझे बताइएगा कि क्या क्या इश्यूज़ हैं या आपको क्या समझ में नहीं आया इसमें, अगर कोई दिक्कत है तो, जिस पे हम आगे फिर अपनी इस, इस सीरीज़ की और वीडियोस बनाएंगे। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो जो आप बोलेंगे हम वो वीडियोस बनाएंगे। स्मार्टफोन्स में होता है, सिक्योरिटी सर्वेलेंस में होता है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, स्मार्टफोन्स में कैसे होता है? स्मार्टफोन्स आजकल इतने AI बेस्ड आ रहे हैं, आपने देखा होगा AI कैमरा, कैमरा जज कर लेता है कि नाइट है या नहीं, दिन है या नहीं, नाइट मोड, ये ये सब क्या है? AI। हमने कैमरे को इंटेलिजेंस दिया, वो खुद समझ पा रहा है कि हमें कैसे एक्ट करना है, ठीक है। सिक्योरिटी एंड सर्वेलेंस में भी सेम, वो कैमरा जज कर लेता है कि कौन सस्पिशियस है, कौन क्या है, ठीक है। इंस्टाग्राम, ये सब मैंने आपको बताया, इंस्टाग्राम, फेसबुक, आपकी सर्च के हिसाब से आपको आगे का वो डेटा दिखाते हैं। नेविगेशन में AI है, ई कॉमर्स में AI है, आपके सर्च के हिसाब से आपको प्रोडक्ट दिखने लगते हैं। Amazon, फ्लिपकार्ट, सब यही, सबके पास AI सॉफ्टवेयर हैं। बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर में यूज़ होता है। ऑटोनोमस व्हीकल जैसे बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग प्रोजेक्ट जो इस पर चल रहा है Tesla द्वारा, जो कि हाँ जैसा कि बता रहा था मैं, ऑटोमोबाइल्स में आपने Tesla का नाम सुना होगा। Tesla इंडस्ट्री है एलॉन मस्क, एक बहुत ही अमेजिंग इंसान की, जो कि ऑटो पायलट ऑटोनॉमस व्हीकल्स पे वर्क कर रहे हैं जो बिना ड्राइवर के चलती हैं, ठीक है। स्मार्ट होम्स, होम्स में आप जानते हैं घुसते ही लाइट बल्ब ऑन हो गई, मूड लाइटिंग्स होती हैं, आपके मूड के हिसाब से चेंज करता है वो, सेंस करके समझ के कि आपका मूड कैसा है। Applications of AI, game, gaming simulated games like PUBG. PUBG में AI use हुआ है, आप सबने पबजी खेला होगा, सबने खेला होगा, और उसका बहुत ही कमाल का यूज़ किया है AI का रियल वर्ल्ड में, जिससे आप रिलेट भी कर सकते हैं। Vision system, drones, camera, sensor, sensor sense करते हैं, अपने आप सोचते हैं कि हमें आगे क्या करना है। इस तरह के बहुत मल्टीपल प्रोजेक्ट्स हैं जो कि चल रहे हैं, और आने वाले समय मैंने क्या बताया आपको, ये हंड्रेड परसेंट बूस्ट होगा। तो ये फील्ड ऐसी है जिसमें अभी आपको डिग करना है, अभी जाना है, ठीक है। प्रोफेशनल्स के लिए भी है, बच्चों के लिए अभी जाएंगे तो अच्छी नॉलेज आएगी, प्रोफेशनल्स अभी जाएंगे तो उन्हें अच्छा एक्सपोजर मिलेगा कंपनीज के लिए, बिकॉज हर लोग एम एल ए आई ही मांग रहे हैं। Expert Google map system, software plus knowledge base, दोनों को एक्स हम क्या कहते हैं डेटा फीड करते हैं सिस्टम में, फिर सिस्टम उसके साथ सोच के फिर चीज़ें बनाता है। Speech recognition, Alexa, Google Talk सुना होगा, Alexa आपने देखा होगा, Alexa एड्स देखते होंगे, Alexa switch on the light, call him, call her. तो ये क्या करता है, लैंग्वेज प्रोसेसिंग करता है। ऐसे हमने कुछ बोला, एनएलपी बोलते हैं नेचुरल लैंग्वेज प्रोसेसिंग, लैंग्वेज को प्रोसेस किया, उस लैंग्वेज का मतलब क्या है वो निकाला, डेटा सेट हम देते हैं उसको जिससे वो ये सब निकालता है और फिर उसको प्रोसेस करके उसका रिस्पॉन्स देता है। हैंड राइटिंग रिकॉग्निशन, ये भी एक बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है AI का। चलिए तो फिर अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जो कि हमें बताएगा कि, जिसमें हम आपको आगे बताएंगे कि इसके आगे बेसिक से आगे हम AI से कैसे एप्लीकेशंस क्या हैं और क्या-क्या हम उसमें कर सकते हैं। Thank you very much and goodbye friends.